फटाक खबरें 30 सेकंड में डाउनलोड करें Tak App. देश में कई लोग ऐसे हैं जो अभी भी वैक्सीन लगाने से डरते हैं, तो वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने दो बार नहीं बल्कि 11 बार Corona की वैक्सीन ली है। वैक्सीन लेने की ऐसी धुन सवार हो गई कि स्वास्थ्य विभाग को हर बार चकमा दे गए। नमस्कार, आप देख रहे हैं bihar tak और मैं हूं आपके साथ मैत्रेयी। अभी बूस्टर डोज के रूप में Corona Vaccine की तीसरी डोज लेने की बात चल रही है। इधर बिहार में एक बुजुर्ग ने एक, दो, तीन नहीं बल्कि 11 टीके लेने का दावा कर दिया है। 11 बार वैक्सीन लगवाने वाले व्यक्ति का नाम ब्रह्मदेव मंडल है और वो चौरासी साल के हैं। ब्रह्मदेव मंडल मधेपुरा जिले के उदा किशुनगंज अनुमंडल के औराय गांव के रहने वाले हैं। 11 बार वैक्सीन लेने के पीछे ब्रह्मदेव मंडल का अपना ही तर्क है। वो बताते हैं कि उनके वैक्सीन लेने से कई तरह की राहत मिलती है।
इतना अच्छा लेने के बावजूद मुझे फायदा ही फायदा हो रहा है, आप लोग क्यों नहीं लेते हैं? लेना चाहिए, सरकार अच्छा चीज निकाला है। किसी भी ठोना या किसी कमर में की दर्द होता है वह ठीक हो जाता है। मैं चल फिरने में वो समर्थ रहते, दर्द होता हुआ दर्द मेरा खत्म हो गया है और साथ साथ मैं ऑक्सीजन, मुझे ऑक्सीजन ज़्यादा हो गया है। स्वस्थ मनुष्य को ऑक्सीजन होना चाहिए, सौ से कम नहीं, सौ से कम होता है तो निन्यानवे पंचानवे के अंदर पंचानवे चौरानवे रहता है तो उसका लगता है कि Corona का शिकार हो गया, खांसी सर्दी हो जाता है। मुझे कभी सर्दी सर्दी खांसी नहीं होता है।
ब्रह्मदेव मंडल ने पूरा रिकॉर्ड रखा हुआ है, हर एक टीके का समय, तारीख और देने वाले स्वास्थ्यकर्मी से लेकर स्वास्थ्य सेंटर तक का भी। और यह भी कह रहे हैं कि सब एक ही नंबर पर लिया, आधार कार्ड और वोटर कार्ड की डिटेल के साथ।
एक ही आधार कार्ड पर इतना सुइया मैं लिया हूँ, एक ही मोबाइल पर लिया हूँ। सरकार इस पर कोई निगरानी नहीं कर रहा है। इतना सुइया क्यों देना चाहिए, क्यों देता है? मैं लेता हूँ किसी लाभ से, जिससे मैं अभी तक सुइया लिया हूँ और भी सुइया लेने की मेरा इच्छा है।
ब्रह्मदेव मंडल अपने नाम के अनुसार टीके को ब्रह्मा जी का वरदान और अमृत मानते हुए इसे कारगर बता रहे हैं। हालांकि 11 बार Corona की वैक्सीन लगवाना कोविड प्रोटोकॉल के खिलाफ है। 11 बार वैक्सीन लेने पर स्वास्थ्य विभाग पर कई सवाल खड़े होते हैं। कैसे 11 बार लिया वैक्सीन? कोविन ऐप पर कैसे हुआ रजिस्ट्रेशन? स्वास्थ्य विभाग ने क्यों नहीं दिया ध्यान? 11 बार वैक्सीन क्या कर रहा है स्वास्थ्य विभाग? वहीं मधेपुरा के Civil Surgeon अमरेंद्र कुमार शाही ने इस मामले पर जांच करने के लिए कहा है और साथ ही नोटिस भी भेजा है।
तो ये तो जांच का विषय है, हम लोग कंफर्म कर रहे हैं, जांच करा रहे हैं कि ये बात सही है कि कुछ ऐसी फेक न्यूज है।
सबसे बड़ा सवाल है सर ये कि हॉस्पिटल में कैसे दे दिया है, वो तो लिखते हैं, रजिस्टर मेंटेन करते हैं।
निश्चित करते हैं, इसे तो करें कि जांच का विषय है, जांच कराने पर ही हमको पता चलेगा।
अगर ऐसी बात होगा जो दोषी उन पर कार्रवाई करेंगे।
बिहार में वैक्सीनेशन के कई कारनामे हो रहे हैं। पहले मृत महिला को वैक्सीन का खुराक दे दिया गया, तो वहीं नोएडा में बैठे व्यक्ति को अररिया में वैक्सीन लग गई। इसके बाद नालंदा में किशोरों को पड़ने वाली वैक्सीन में भी गड़बड़ी का मामला सामने आया। यहाँ दो भाइयों को वैक्सीन की जगह कोविशील्ड लगा दिया गया, जबकि कोविशील्ड को अभी बच्चों पर परीक्षण नहीं किया गया है। और अब एक व्यक्ति ने 11 बार वैक्सीन लगवाने का दावा किया है। डाक विभाग में से रिटायर हुए Brahmadev Mandal के दावे अगर सही हैं तो फिर उस सिस्टम का क्या जिसमें आधार कार्ड के जरिए ही रजिस्ट्रेशन और वैक्सीनेशन देने का काम किया जा रहा है। ये थी मधेपुरा से प्रदीप कुमार झा की रिपोर्ट। आप देख रहे हैं bihar Tak. Bihar Tak आप देख रहे हैं बिल्कुल नए रूप नए अंदाज में, तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि bihar tak का ये नया लुक आपको कैसा लगा। धन्यवाद।